नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं आपका दोस्त गौरव सेठी स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने चैनल the Indian banker में। तो दोस्तों, अगर आप बिजनेस के लिए Current Account खुलवाना चाहते हैं लेकिन आप टेंशन में हैं कि Current Account खुलवाना बहुत ही मुश्किल प्रोसेस है, तो बिल्कुल भूल जाइए इस चीज़ को। मैं आपका छोटा भाई आपकी पूरी हेल्प करूंगा कि आप पाँच से दस मिनट में Current Account के लिए अप्लाई कर सकें और एक से दो दिन में आपका अकाउंट नंबर आपके पास आ जाएगा। तो चलिए मैं आपको लेके चलता हूँ मेरी कंप्यूटर स्क्रीन पे। दोस्तों, सबसे पहले हम खोलेंगे गूगल। आप देख सकते हैं मेरी स्क्रीन पर गूगल में हम लिखेंगे online S B I dot S B I और हम एंटर क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ ऊपर के टैब में दिखेगा apply for saving bank current account. आप इस पर होवर करेंगे अपना माउस की। उसके बाद आप देखिए Current Account लिखा है और Current Account के जस्ट आगे जो Current Account लिखा है इसमें नहीं जाना, ये प्रीवियस वाली एप्लीकेशन का तरीका है। हम जाएंगे जो लेटेस्ट एडवांस डिजिटल जर्नी है उसमें, advance journey for current account for all entities, इस पर क्लिक कीजिए। अब आपके सामने तीन विकल्प आएंगे। सबसे पहला स्टार्ट न्यू एप्लीकेशन, दूसरा है रिज्यूम एप्लीकेशन, तीसरा है डाउनलोड एप्लीकेशन। अगर आप फर्स्ट टाइम अप्लाई कर रहे हैं तो आप डालेंगे स्टार्ट न्यू एप्लीकेशन। अगर आप पहले ये फॉर्म भर रहे थे लेकिन बीच में कहीं छूट गया तो आप रिज्यूम एप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों अगर आपने भर दिया लेकिन आपने फॉर्म नहीं उतारा तो आप क्लिक करेंगे डाउनलोड एप्लीकेशन पे। तो हम करते हैं स्टार्ट न्यू एप्लीकेशन। यहाँ पे हम नेम ऑफ एंटिटी में डाल देंगे let's say Gaurav Sethi incorporate Inc, ठीक है। मोबाइल नंबर में हम डाल देंगे जो हमने प्रीफिल्ड किया हुआ है, क्योंकि मोबाइल नंबर यहाँ पे डालना ज़रूरी है और सही डालना ज़रूरी है क्योंकि उस पर ओ टी पी आएगा तभी आप नेक्स्ट स्क्रीन पे जाएंगे। ईमेल I D में हम डाल देते हैं the Gaurav Sethi six at the rate Gmail dot com. Entity constitution type, दोस्तों ये वो होता है कि आपका जो एंटिटी है वो प्राइवेट लिमिटेड है, सोल प्रोप्राइटरशिप है, पब्लिक लिमिटेड है, उसे कहते हैं कॉन्स्टिट्यूशन टाइप। आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें बहुत सारे ऑप्शंस मिल रहे हैं, हम यहाँ पे ले लेते हैं सोल प्रोप्राइटरशिप। उसके बाद प्रेफर्ड ब्रांच, let's say कि अगर मुझे दिल्ली में खोलना है तो मैं दिल्ली सिलेक्ट करूंगा स्टेट में। डिस्ट्रिक्ट में हम लेंगे let's say north west, जहाँ पे मेरा घर है, और पिन कोड डालेंगे हम, नॉर्थ वेस्ट के सारे पिन कोड्स आ गए हैं, हम यहाँ डाल देते हैं अट्ठासी। उसके बाद ब्रांच डिटेल्स, अब जो अट्ठासी में मेन ब्रांचेस हैं वो हमारे सामने आ जाएंगी। हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं मौर्य एंक्लेव पीतमपुरा। अब वो पूछ रहा है do you have any credit facility with any bank, क्या आपके पास क्रेडिट फैसिलिटी है कहीं से? अगर ले रखी है तो येस दबाएंगे, नहीं तो सीधा नो दबा के आगे बढ़ेंगे। अगर आपने ले रखी है पाँच करोड़, पचास करोड़, सौ करोड़, तो उसके बेस पे क्या होता है, अगर आप येस दबाएंगे तो आपके सामने एक पॉपअप खुलेगा जो आपको बताएगा किन किन कंडीशंस में आप Current Account खोल सकते हो। पहला है कि आपकी जो टोटल क्रेडिट लिमिट है या बोरोइंग्स है वो पाँच करोड़ से कम है, आप उसमें खोल सकते हैं। नेक्स्ट है पाँच करोड़ से ज़्यादा है लेकिन एक्सपोजर जो आपका एस बी आई के साथ है वो दस परसेंट से ऊपर है, तब भी आप खोल सकते हैं। और तीसरा है कि आपकी बोरोइंग पाँच करोड़ से पचास करोड़ के बीच में है और आपका किसी भी बैंक के साथ सी सी ओ डी नहीं है और एस बी आई आपका one of the lending bank है, उस केस में भी आप खोल सकते हैं और येस करके आगे बढ़ सकते हैं। दोस्तों अगर आपका कोई अकाउंट एक्सेम्प्टेड कैटेगरी का है, जैसे कलेक्शन अकाउंट है या एस्क्रो अकाउंट है, तो उस केस में मैं आपको सलाह दूंगा कि आप ब्रांच जाएं और प्रॉपरली उसका प्रोसेस फॉलो करें। अभी हमने कोई क्रेडिट लिमिट नहीं ली तो इसलिए हम एग्जिट करेंगे और यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे नो। इसके बाद दोस्तों हम क्लिक करेंगे I allow S B I correspondence to call me, ताकि मेरा अकाउंट जल्दी से खुले, और जनरेट ओ टी पी पे क्लिक करेंगे। अब हम देखते हैं हमारे फ़ोन पे जल्दी से ओ टी पी आ जाएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमने इसमें ओ टी पी डाल दिया है। अब हम करेंगे सबमिट। चलिए गोला घूम रहा है, देखते हैं अगली स्क्रीन क्या आती है। Very nice. अब दोस्तों आप देख सकते हैं A R N number generate हो गया है, S B I C A दो हज़ार बाईस, ये हमारा ए आर एन नंबर है, इसको हम कहीं पे कॉपी कर लेंगे, ठीक है। इसके बाद देखिए list of entity K Y C documents. Sole proprietorship के लिए आपको इनमें से दो डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने अनिवार्य हैं, registration certificate, licence issued by municipal authority, sales और इनकम टैक्स रिटर्न। इस तरीके की ये आठ सर्टिफिकेट्स की के वाई सी डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट है, इनमें से दो आपके पास होने चाहिए। और दूसरे ये बताएंगे आपकी जो एंटिटी है उसका प्रमाण कि उसकी वैलिडिटी क्या है, उसकी आइडेंटिटी क्या है। आपकी जो आइडेंटिटी है वो बताएंगे आपके इंडिविजुअल के वाई सी डॉक्यूमेंट्स, जैसे कि पैन या फॉर्म सिक्सटी, आपके officially valid documents O V Ds like passport, driving licence, proof of possession of Aadhaar etcetera. तो हमने ये पढ़ लिया है। योनो एस बी आई का प्रोसेस हमें कहता है कि आप ये चीज़ें अपने पास रेडी रेफरेंस के लिए रखिए। अब हम करते हैं प्रोसीड। तो देखिए दोस्तों सबसे पहली स्क्रीन आ गई है प्रोडक्ट डिटेल्स की। यहाँ पे हमारे पास सारे प्रोडक्ट्स हैं, regular current account, startup current account. बहुत ही अच्छे से एस बी आई ने इसका इंटरफेस डिजाइन किया है। अब रेगुलर में देखिए हमारे पास क्या यू एस पीज है। एम ए बी है, मंथली एवरेज बैलेंस पाँच हज़ार, यू एस पीज है free cash deposit up to five lakh, fifty times of M A B, free N E F T R T G S, fifty multi city cheque leaves per month, और इसके अलावा भी बहुत सारी हैं, लेकिन ये मेन जो यू एस पीज हैं वो एस बी आई ने हमें यहाँ पे दिखाई हैं। ऐसे ही है इनका स्टार्टअप Current Account जिसमें ट्वेंटी थाउजेंड है एम ए बी, लेकिन फर्स्ट ईयर के लिए वो जीरो रखा गया है और इसमें लगभग पंद्रह लाख तक आप जमा करवा सकते हैं मंथली फ्री कैश डिपॉजिट। ऐसे ही gold current account, diamond current account, platinum, power Jyoti, Surabhi, others. Others पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ स्पेसिफाई कर सकते हैं अगर आपको कोई प्रॉपर Current Account या स्पेसिफिक Current Account खोलना है। हम दोस्तों यहाँ पे रेगुलर चूज कर लेते हैं।
रेगुलर चूज करने के बाद हम आगे बढ़ते हैं। Please select mode of operations, क्योंकि मैं अकेला यूज़ करूंगा तो सिंगल रहेगा, मेरी कंपनी होती तो मैं as per the board resolution ले लेता। नेक्स्ट ये पूछ रहे हैं कि आपको क्या क्या सर्विसेज चाहिए। मुझे सी I N B जो कि है corporate internet banking viewing rights. जब मुझे ट्रांजैक्शन नहीं करनी होती, मैं चाहता हूँ इंटरनेट बैंकिंग में मेरे जो कस्टमर्स हैं या मेरे जो एम्प्लॉयज़ हैं, बेसिकली एम्प्लॉयज़, वो सिर्फ ट्रांजैक्शंस को व्यू कर सकें, ट्रांजैक्शन ना कर सकें, तो हम लेते हैं व्यूइंग राइट्स। ठीक है, हमने इस पर क्लिक कर दिया। ट्रांजैक्शन राइट्स, क्योंकि मैं खुद यूज़ करूंगा इसलिए मैं ट्रांजैक्शन करना चाहूँगा, मैं किसी को पैसे भेज सकता हूँ, N E F T R T G S कर सकता हूँ, ये भी ले लेते हैं। चेकबुक भी मुझे चाहिए, बिजनेस डेबिट कार्ड भी चाहिए। पॉस फैसिलिटी होती है जो कार्ड स्वाइपिंग मशीन होती है, उसके लिए भी हमने कर लिया। यस, एस एम एस alert भी हमें चाहिए। कैश पिकअप फैसिलिटी, अगर आपका कैश हैवी बिजनेस है तो आप ले सकते हैं, और बाकी प्रोडक्ट्स भी यहाँ आपको मिल जाएंगे। नेक्स्ट पे चलते हैं हम स्टेटमेंट फ्रिक्वेंसी। आपको महीने में कितनी बार स्टेटमेंट चाहिए, मंथली चाहिए, क्वार्टरली चाहिए या हाफ ईयरली चाहिए? मुझे चाहिए मंथली। यहाँ पे जो मैंने पहले ही सिलेक्ट की थी मेरी ईमेल आईडी, वो अपने आप आ जाएगी और मेरा फ़ोन नंबर भी आ जाएगा। अब हम करेंगे सेव एंड प्रोसीड। दोस्तों अब हम आ गए हैं, क्या आप एस बी आई के एग्जिस्टिंग कस्टमर हैं, येस या नो। अगर हम करते येस तो ये हमसे पूछते हैं आपका अकाउंट नंबर क्या है, नेचर ऑफ अकाउंट क्या है और जी एस टी एन नंबर क्या है। यहाँ पे हम कर देंगे नो। आने वाले टाइम में जब आप G S T N number डालेंगे तो आपकी जो बिजनेस डिटेल्स हैं वो डायरेक्ट जी एस टी एन से ही आ जाएंगी, आपको चीज़ें भरने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी और ये बहुत ईजी हो जाएगा। लेकिन अभी के लिए हम डाल देते हैं no, I am not a S B I customer. तो यहाँ पे G S T N number optional है, हम कुछ भी डाल सकते हैं, लेकिन हम डालेंगे नहीं। इसको मैं कर देता हूँ authorise S B I to fetch, no भी करूँगा तो भी चलेगा, येस कर देते हैं बट। और यहाँ सेव एंड प्रोसीड। दोस्तों अब हम आ गए हैं नेक्स्ट डिटेल्स पे। Business name of entity Gaurav Sethi, PAN of entity अभी हम नहीं दे रहे हैं तो हम यहाँ पे फॉर्म सिक्सटी डाल देते हैं। नेचर ऑफ बिजनेस हम सिलेक्ट कर लेते हैं सर्विस प्रोवाइडर, क्योंकि हमारा यूट्यूब चैनल है। इंडस्ट्री कोड हम डाल देते हैं यहाँ पे, बहुत सारे आपको मिलेंगे, wholesaler, construction, supporting auxiliary, transport, जो भी आपकी इंडस्ट्री हो आप उस हिसाब से यहाँ सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे मिसलेनियस कर देता हूँ। एनुअल टर्नओवर अभी तो काम स्टार्ट ही नहीं हुआ तो ज़ीरो टू फाइव लाख कर देते हैं। धीरे धीरे शायद हम भी थोड़ा बहुत कमा लें। वैसे मैं कमाई के लिए यूट्यूबर नहीं बना, मैं बना हूँ आपसे जुड़ने के लिए, आपको बेस्ट से बेस्ट सर्विसेज प्रोवाइड करने के लिए। दोस्तों इससे पहले मैं एक पब्लिक सेक्टर बैंक में वाइस प्रेसिडेंट था, तो इसलिए मैं आपको ये बहुत ईजिली चीज़ें समझा सकता हूँ। डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन में हम डाल देते हैं let's say first September two thousand twenty two. Place of incorporation में हम डाल देते हैं दिल्ली। कंट्री ऑफ इनकॉर्पोरेशन हमारा प्यारा भारत महान, इंडिया हम चूज कर लेंगे।
और ये रहा इंडिया। इसके बाद आइडेंटिफिकेशन टाइप, हाँ दोस्तों यहाँ पे बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि आइडेंटिफिकेशन टाइप क्या डालें। इंडिया में जो पैन है वही टिन के इक्विवेलेंट होता है, तो हम यहाँ पे टिन डाल सकते हैं। Tax identification number, identification number में हम हमें डालना पड़ेगा, यहाँ पे हम बच नहीं सकते, तो यहाँ पे मैं one two three four five six seven eight डाल देता हूँ, क्योंकि मैं एक डेमो दिखा रहा हूँ आपको कि आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी, यहाँ पे हम डाल देंगे प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी हमारे जो बिजनेस का है वो है रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट। यहाँ पे आपका गुमस्ता हो सकता है, शॉप एक्ट लाइसेंस हो सकता है, या फिर म्यूनसिपैलिटी से अगर आपको कोई रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट मिला है वो हो सकता है। तो हमने यहाँ डाल दिया रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट। अच्छा, अब नंबर ऑफ रिलेटेड पर्सन्स। दोस्तों रिलेटेड पर्सन्स ये नहीं है कि बिजनेस से रिलेशन में कितने हैं। रिलेटेड पर्सन्स यहाँ होते हैं, अगर आप डायरेक्टर हैं तो डायरेक्टर, अगर आप उसके पार्टनर्स हैं तो पार्टनर्स। अब जैसे ये हमने अभी यहाँ पे चूज़ किया सोल प्रोप्राइटर, तो सोल प्रोप्राइटर में एक ही रहता है जो उसका ओनर होता है, तो हम यहाँ पे डाल देंगे नंबर वन। और यहाँ बेनिफिशियल पर्सन्स का मतलब होता है कि आपकी जैसी जो एंटिटी टाइप है, मान लीजिए अगर आपकी पार्टनरशिप है तो पंद्रह परसेंट से ज़्यादा स्टेक जिनका है वो हो जाएंगे बेनिफिशियल ओनर्स। अगर आपकी कंपनी है तो पच्चीस परसेंट से ज़्यादा जिसका स्टेक है वो हो जाएंगे आपके बेनिफिशियल ओनर्स। तो यहाँ पे आपको आई पे क्लिक करेंगे तो आपको इसका प्रॉपर डेफिनेशन भी मिल जाएगी। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, अगर बॉडी ऑफ इंडिविजुअल्स है तो बेनिफिशियल पर्सन जो है पंद्रह परसेंट से ज़्यादा जिसका स्टेक है वो होगा। अगर ट्रस्ट है तो भी पंद्रह परसेंट और मोर। इसी तरीके से अगर आपकी पार्टनरशिप है तो भी पंद्रह परसेंट और मोर। तो आप ये सारी चीज़ें भी पढ़ सकते हैं और अगर आपको कोई भी क्लैरिटी चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता सकते हैं। अब दोस्तों इसके बाद हम नीचे चलते हैं। रजिस्टर्ड ईमेल हमने पहले ही डाल दिया था, मोबाइल नंबर हमने डाल दिया था, टेलीफोन ऑफिस हमें ज़रूरत नहीं है। एड्रेस टाइप में हम डाल देते हैं, ये हमारा है business address. Proof of address में हम डाल देंगे रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट, जो रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट ऑलरेडी दे रहा है। अच्छा, मैं आपको एक काम की बात बताता हूँ जो आपको कोई नहीं बताएगा। यहाँ पे आपको दो प्रूफ देने हैं आइडेंटिटी के, लेकिन अगर आपके पास एक ही है, आपके पास सिर्फ रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट है, तो दोस्तों एक प्रूफ और चलता है यहाँ पे, उसे हम कहते हैं contact point verification by B M. तो अगर बैंक चाहे, बैंक का ब्रांच मैनेजर चाहे तो वो आपके बिजनेस को वेरीफाई करके उस लोकेशन को वेरीफाई कर सकता है। उस केस में आपको सिर्फ एक ही वेरिफिकेशन आइडेंटिटी चाहिए होगी। तो यहाँ पे हम ले लेते हैं दोस्तों रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट। एड्रेस हम डाल देते हैं F fifteen oblique sixteen, line two में डाल देते हैं सेक्टर सिक्सटीन, लाइन थ्री की कोई मैंडेटरी नहीं है, कंट्री इंडिया, स्टेट हम दोबारा से डाल देते हैं दिल्ली।
District please select north west, city Delhi. इसके बाद दोस्तों पिन कोड है हमारा one one zero zero eight nine. Local address क्या आपके रजिस्टर्ड एड्रेस से मिलता जुलता है, क्या वही है? तो इसमें हम डाल देंगे येस। अगर हम नो करते तो वो लोकल एड्रेस दोबारा से पूछता कि इसके अलावा आपका लोकल एड्रेस क्या है वेरिफिकेशन या फिर आपके किसी भी कॉरेस्पॉन्डेंसेस के लिए। तो हम यहाँ पे कर देते हैं येस, हमारा लोकल एड्रेस सेम है। तो ऑलरेडी सिस्टम ने आपकी जो पहले ही भरी हुई डिटेल्स थी उसको प्री पॉपुलेट कर दिया। आप न्यू एड्रेस भी डाल सकते हैं यहाँ, लेकिन हमारे पास न्यू एड्रेस नहीं है तो हम सेव एंड प्रोसीड करेंगे। दोस्तों अब हम आ गए हैं सबसे इंपॉर्टेंट पेज पे, जिसके लिए आपको आपके छोटे भाई की थोड़ी सी ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पे जो है ना स्पेसिफिक टर्म्स हैं, हम समझेंगे और आगे बढ़ेंगे। सबसे पहले है दोस्तों फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन और N F E, non financial entity. Financial institution मतलब अगर आपका कोई बैंक है या फिर आपकी कोई एन बी एफ सी है, आप फाइनेंस का काम करते हैं तो आप फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन लेंगे। अगर आप फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन लेते हैं तो सिस्टम आपसे और भी बहुत सारी डिटेल्स पूछेगा। निन्यानवे परसेंट केस में आप नॉन फाइनेंशियल एंटिटी होंगे, जैसे आपका डिपार्टमेंटल स्टोर है या कोई बिजनेस है। हमने यहाँ एन एफ ई सिलेक्ट कर ली है। इसके बाद nature of N F E, that is non financial entity, active है या पैसिव है। दोस्तों यहाँ पे नब्बे परसेंट लोग गलती करते हैं, वो क्या करते हैं, इसको पैसिव कर देते हैं, क्योंकि पैसिव क्लिक करने पे यहाँ कंट्रोलिंग पर्सन आ जाता है। कंट्रोलिंग पर्सन से वो समझते हैं कि हम इसको कंट्रोल करते हैं तो यहाँ कंट्रोलिंग पर्सन आएगा, पर ऐसा नहीं है। लीगल टर्म्स में कंट्रोलिंग पर्सन और पैसिव एंटिटी का मतलब मैं आपको बताता हूँ। मान लीजिए मिस्टर ए हैं जिनका एक डिपार्टमेंटल स्टोर है, जो इन्वेंट्री मैनेज करते हैं, सामान खरीदते हैं और बेचते हैं, तो वहां से जो इनकम आएगी, जो प्रॉफिट आएगा, वो होगा उनका एक्टिव इनकम, इसलिए वो चूज करेंगे यहाँ पे एक्टिव। अगर कोई मिस्टर बी है जिन्होंने मिस्टर ए की दुकान के पचास परसेंट शेयर्स खरीद रखे हैं और उनको फंड कर रखा है, अब जो मिस्टर ए बिजनेस करते हैं उससे जो प्रॉफिट आया पचास परसेंट इनकम उन्होंने दे दी मिस्टर बी को, तो ये हो गई आपकी पैसिव इनकम। तो उस केस में आएगा कंट्रोलिंग पर्सन का कॉन्सेप्ट, लेकिन पचानवे टू अट्ठानवे परसेंट केसेस में एक्टिव में ही आपका काम हो जाएगा। हम यहाँ पे दोस्तों एक्टिव लेंगे। उसके बाद direct reporting non financial entity नहीं, हमारा कोई फाइनेंशियल एंटिटी डायरेक्ट रिपोर्टिंग में नहीं है तो नो रखेंगे। नेक्स्ट हम चलते हैं, are you tax resident of India only, क्या आप सिर्फ भारत में टैक्स भरते हैं? जी हाँ, तो यहाँ पे हम येस रखेंगे। लेकिन अगर आप किसी फॉरेन कंट्री में भी आपके बिजनेसेस हैं या आप फॉरेन से ट्रैवल कर रहे हैं तो आप नो करेंगे तो आपके आगे ये फटका सी आर एस का बॉक्स खुल जाएगा, tax resident of U S, U S person, tax resident outside India other than U S. लेकिन हमें इसकी ज़रूरत नहीं है, इसलिए हम यहाँ पे येस कर देंगे, are you tax resident of India only, yes. दोस्तों इसके बाद हम क्लिक करेंगे सेव एंड प्रोसीड पे।
अब हमारे सामने आ जाएगा जो रिलेटेड पर्सन है, जो हम हैं या हमारे पार्टनर्स हैं, उनकी डिटेल्स भरने वाले फॉर्म। यहाँ पे सी के वाई सी नंबर अगर आपके पास पहले ही है, आप बैंक के कस्टमर हैं तो आपके पास सी के वाई सी नंबर होगा या सी एफ नंबर होगा। अगर वो नंबर आप यहाँ डालते हैं तो पूरी ये जो डिटेल्स हैं ये प्री पॉपुलेट हो जाएंगी, आपको कोई भी चीज़ भरने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बट क्योंकि हम बैंक के पहले से कस्टमर नहीं है इसलिए हम डालेंगे यहाँ पे C F number. C F number तो हम डाल ही नहीं पाएंगे क्योंकि हम कस्टमर नहीं है। टाइप ऑफ कंट्रोल में दोस्तों ये यहाँ पे नहीं होना चाहिए लेकिन है, इसलिए हम यहाँ पे डाल देते हैं लीगल पर्सन ओनरशिप, क्योंकि हम यहाँ पे ओनर हैं। हम देख लेते हैं क्या सोल प्रोप्राइटरशिप के लिए कोई कॉलम है यहाँ पे, जी नहीं, तो ओनरशिप डाल के इसको आगे बढ़ते हैं। अगर ये मैंडेटरी नहीं है तो उसको प्लीज सेलेक्ट भी छोड़ सकते हैं। उसके बाद देखिए रिलेशनशिप टाइप, आपका आपकी एंटिटी से क्या रिलेशनशिप टाइप है। हमारे यहाँ पे टाइप है सोल प्रोप्राइटर, तो हमने उसको क्लिक कर दिया और हम अब आगे बढ़ गए। इसके बाद दोस्तों ऑथोराइज सिग्नेटरी भी आप क्लिक कर सकते हैं क्योंकि आप सिग्नेचर कर सकते हैं उन साइंस पे, तो आप दोनों भी क्लिक कर सकते हैं, लेकिन बेहतर रहेगा आप सिर्फ सोल प्रोप्राइटर पे क्लिक करें। Are you a beneficial owner, beneficiary owner, यहाँ पे येस आएगा क्योंकि सारा जो स्टेक्स हैं वो मेरे ही हैं और मेरे हंड्रेड परसेंट स्टेक्स हैं यहाँ पे, हंड्रेड बेनिफिशियल ओनरशिप स्टेक्स। वैसे बेनिफिशियल ओनरशिप का जो कॉन्सेप्ट है वो सोल प्रोप्राइटर में नहीं होता, लेकिन क्योंकि यहाँ पे पूछा गया है इसलिए हम डाल रहे हैं। आइडेंटिटी टाइप, आधार नंबर डाल देते हैं। पैन पूछा है यहाँ पे इन्होंने, अच्छा आधार नंबर, तो आधार नंबर मैं अपना डाल देता हूँ one two three four five one two three four five one two. P A N number क्योंकि डेमो के लिए इसलिए हम ओरिजिनल नहीं डाल रहे, F Z O P S one one two two, ठीक है। इसके बाद first name, middle name, first name में गौरव, मिडल नेम कुछ भी नहीं है, लास्ट नेम में सेठी, फादर्स नेम में आ जाएगा। दोस्तों ये चीज़ें भरते हुए आप आगे बढ़ सकते हैं, और अगर आप नहीं भी भरते तो भी ये चीज़ें मैंडेटरी नहीं है, बाद में आपसे बैंक खुद ही इंफॉर्मेशन ले लेगा। डेट ऑफ बर्थ में हम डाल देते हैं October fifteenth nineteen ninety one, लेकिन यहाँ के हिसाब से रुकिए, ईयर पे क्लिक करेंगे, नाइनटीन नाइन्टी वन में आएंगे, नाइन्टी वन अक्टूबर फिफ्टीन, ठीक है। Country of birth India, place of birth तो दोस्तों यहाँ पे आप अपने हिसाब से अपनी सारी इन्फॉर्मेशन भर लेंगे और उसके बाद वो पूछ रहा है पॉलिटिकली एक्सपोर्ट पर्सन है आप, हम नहीं हैं तो हम नो कर देंगे। दोस्तों अब हम आ गए हैं इस फॉर्म के फाइनल पार्ट पे, जो कि है एड्रेस एंड कॉन्टैक्ट डिटेल्स। यहाँ पे आप अपनी एड्रेस डिटेल्स डाल देंगे, लेकिन अगर आधार में आपका प्रॉपर एड्रेस है तो यहाँ पे आधार का एड्रेस डालेंगे, और अगर आधार में नहीं है तो यहाँ पे आप डालेंगे कि कौन सी आपकी ओ वी डी है, अदर वैलिड डॉक्यूमेंट, जिसके बेस पे आप अपना एड्रेस प्रूफ देंगे। Passport number, voter I D card, driving licence, इनमें से आप कुछ भी ले सकते हैं, लेकिन हमारे आधार में प्रॉपर है तो हम यहाँ पे अपना एड्रेस डाल देते हैं। ये सिक्योरिटी पर्पज़ की वजह से मैं इसमें प्रॉपर नहीं डाल रहा हूँ और हम इसमें आगे बढ़ते हैं। जब हम दोस्तों सेव एंड प्रोसीड करेंगे तो नेक्स्ट स्क्रीन जो आएगी वो आएगी रिव्यू की। आप देख सकते हैं मेरे सामने रिव्यू की स्क्रीन खुल चुकी है। यहाँ देखिए प्रोडक्ट हमने सिलेक्ट किया है regular, mode of operation single, C I N B में ये ये सर्विसेज हमें चाहिए, statement frequency monthly, email I D और मोबाइल नंबर हमने दे दिया है। आप यहाँ चेक कर सकते हैं आपने जो बिजनेस डिटेल्स भरी हैं वो सारी वो प्रॉपर होनी चाहिए। वैसे तो आप बाद में भी इनको बदल सकते हैं, लेकिन पहली बार में ही प्रॉपर हो तो सबसे बेस्ट है। उसके बाद फटका सी आर एस डिटेल्स जो हमने भरी थी, यहाँ पे दोस्तों एडिट दबा के हम इनको एडिट भी कर सकते हैं, वापस वो आपको सेम उसी पेज पे ले जाएगा। और अगर आप एडिट ना करना चाहें तो सीधा save and proceed, save and proceed. यहाँ पे अपने फॉर्म को रिव्यू करने के बाद रिलेटेड पर्सन की हमने डिटेल्स देख ली, आप क्लिक करेंगे सबमिट पे। ये था आपका आखिरी काम। दोस्तों अब हम आ चुके हैं लास्ट स्क्रीन पे। आप देख सकते हैं मेरे सामने है congratulations, your application against A R N number this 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 has been successfully submitted. अब आप यहाँ पे क्लिक करेंगे डाउनलोड एप्लीकेशन के फॉर्म के बटन पे। अब आपके पास आ जाएगा ये पूरा का पूरा जो आपने फॉर्म भरा है प्रिंटेड तौर पे, आप देख सकते हैं पी डी एफ आ गई। इसका दोस्तों आप एक प्रिंट निकालेंगे और जो भी आपके के वाई सी डॉक्यूमेंट्स थे जो आपने सिलेक्ट किए थे, रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट या फिर पॉइंट ऑफ वेरिफिकेशन या फिर I T R, वो सारे आप लेके जाएंगे बैंक और बैंक में ये सब सबमिट कर देंगे। दो से तीन दिन में आपका Current Account खुल के आपके हाथ में होगा। देखिए बहुत ही सिंपल था ये प्रोसेस। पहले हमें लाइन में लगना पड़ता था, हमें बहुत सारे क्वेश्चंस पूछने पड़ते थे ब्रांचेस में जाके कि कैसे Current Account खुलवाएं। अब वो चीज़ बिल्कुल सिंपल हो चुकी है। आप देख सकते हैं मेरे आगे पूरा फॉर्म फिल्ड है और तैयार है। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों, जब आप इस फॉर्म को डाउनलोड करेंगे तो आप देखिए इसमें जो पेज नंबर फाइव है, यहाँ पे आपको अपनी फोटोग्राफ पेस्ट करनी है और उसके बाद अपने सिग्नेचर करने हैं। जो भी ऑथोराइज सिग्नेटरी है वो सिग्नेचर करेगा, नेम, डेजिग्नेशन और डेट देंगे। उसी के नीचे आप देख रहे हैं name, signature and seal of S S officer, ये ऑफिस वर्क के लिए है। ये एस बी आई का जो ऑफिसर आपको वेरीफाई करेगा वो यहाँ पे भरेंगे। इसके ऊपर दोस्तों दिया गया है एप्लीकेंट डिक्लेरेशंस, आप चाहें तो इनको पढ़ लें।
इससे बहुत क्लैरिटी मिलेगी कि आपको क्या क्या बर्ताव रखना है, आपको क्या क्या बिहेवियर रखना है अपने Current Account के साथ। एम ए बी आपको डाउन नहीं होने देना, नहीं तो आपको पेनल्टी लगेगी। उसके बाद आता है फॉर ऑफिस यूज ओनली, ये सारा बैंक अपने हिसाब से भर देगा। तो दोस्तों यही था हमारा आज का। तो दोस्तों यहीं पे हम वीडियो को आज की समाप्त करते हैं। आपने देख लिया है Current Account कैसे भरना है। जब आपने ये फॉर्म फिल कर दिया, फॉर्म लीजिए, अपने के वाई सी documents लीजिए, उस पर अपनी फोटोग्राफ पेस्ट कीजिए, जहां जहां साइन करने हैं आप साइन कीजिए और ले जाइए अपनी सिलेक्टेड ब्रांच में। वहां पे आप इसको सबमिट कीजिए। दो से तीन दिन में आपका Current Account खुल के आपके हाथ में होगा। दोस्तों अगर Current Account से जुड़ी आप कोई और इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। हम नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए लेके आएंगे एक बेहतरीन कंटेंट। तो दोस्तों इसी के साथ हम आते हैं आज के वीडियो के एंड पे। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि नेक्स्ट टाइम हम कोई भी अच्छा कंटेंट डालें बैंकिंग से रिलेटेड, फाइनेंशियल मार्केट से रिलेटेड, तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिले। इसी के साथ दोस्तों ख्याल रखिए, कोई भी इशू आए कमेंट बॉक्स में लिखना मत भूलिएगा। हम आपके लिए लेके आएंगे आपकी फाइनेंशियल इश्यूज के solutions. Thank you, take care, bye bye, जय हिंद।